shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
kismat ki lakiron se, kismat ki lakiron se.
नमो नमो दुर्गे सुख करनी,
क्या बात है तनुजा जी, आज तो सुबह सुबह अरसे बाद श्रद्धा की मीठी आवाज में भजन सुनने को मिल रहा है।
कार है ज्योति तुम्हारी, तिहु लोक फैली उजियारी। शशि ललाट मुख महाविशाला, नेत्र लाल भ्रिकुटी विकराला। रूप मातु को अधिक सुहावे, दर्श करत सुख पावे।
ये फोन पे इतना अच्छा भजन कौन बजा रहा है?
तुम संसार शक्ति लय कीना, पालन हेतु अन्न धन दीना। अन्नपूर्णा हुई जगपाला, तुम ही आदि सुंदरी बाला। प्रलय काल सब नाशन हारी, तुम गौरी शिव शंकर प्यारी।
अरे ये इसकी आवाज थी। वाह,
शिव
सुबह की शुरुआत अगर ऐसी हो ना तो पूरा दिन अच्छा जाता है।
ब्रह्मा विष्णु तुम्हें नित ध्यावे, सरस्वती को तुम धारा।
क्या मतलब है आपका? मतलब सुबह सुबह आप मेरी आवाज सुनते हैं तो आपका दिन खराब जाता है?
देश बुद्धि ऋषि मुनि न उबारा, धरा रूप नरसिंह का अम्बा, प्रगट भई फाड़ के खंबा।
चलते हुए कितनी क्यूट लगती है।
नमो नमो दुर्गे सुख करनी।
वो नवरात्रि शुरू हो गए ना, तो सोचा पूजा कर लूं। माफ कीजिए, बिना पूछे की मैंने पूजा, आपको बुरा लगा होगा।
बिल्कुल नहीं। भगवान हर जगह हर किसी के लिए बिल्कुल एक समान होते हैं। अब जब तुमने सुबह सुबह आरती की ही है तो ये लो, सबको प्रसाद भी बांटो।
तारीफ मिल गई है इसका ये मतलब नहीं है कि तुम इसे न्योता समझकर इस घर में रुक जाओ। वैसे भी मेहमान एक आध दिन में चुपचाप यहाँ से निकल जाए तभी बेहतर होता है, वरना वही मेहमान आंखों को चुभने लगते हैं।
अभी वो मैंने ब्लड सैंपल लेने वाले को बुलाया है, शायद वही होगा।
ब्लड टेस्ट किस लिए? मैंने तो अभी थोड़े दिन पहले करवाया था ना, तो दोबारा क्यों करना है? मुझे नहीं करवाना, मैं ठीक हूँ।
ऐसी हालत में कई बार टेस्ट करवाने पड़ते हैं ताकि पता चले दवा का असर हो भी रहा है कि नहीं।
नहीं बेटा,
आंटी जी, अभय बिल्कुल सही कह रहे हैं। काफी समय से आपने अपना ब्लड टेस्ट नहीं कराया है, इतने वक्त के बाद तो करवा ही लेना चाहिए।
नहीं, मुझे टेस्ट नहीं करवाना, मुझे नहीं करवाना ब्लड टेस्ट।
आपको आखिर कौन सा कैंसर है?
ब्लड कैंसर है बेटा।
वैसे आपको कौन सा कैंसर है?
Bone cancer.
आप अभय की माँ हैं, आप पे शक करना मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन इस परिवार के लिए, अभय के लिए आपका सच जानना जरूरी है।
वो बेटा, मुझे ना सुई देख के बड़ी घबराहट होती है, मुझे उसको देख के चक्कर आने लगते हैं। और क्या जरूरत है?
माँ, हम हैं ना आपके साथ, आप टेस्ट करवा लीजिए, सब ठीक होगा।
आइए ना।
चलिए। माँ, आप इतना घबरा क्यों रही हैं? देखो 2 मिनट में टेस्ट हो जाएगा आपका।
2 घंटे में आपकी रिपोर्ट आपको मिल जाएगी।
माँ जी,
चक्कर आ रहे हैं मुझे।
मैं आपके लिए चाय बना के लेके आती हूँ।
क्या बात है, गर्मा गर्म चाय की चुस्कियां और हमारी बीवी जी, क्या बात है।
ये जो नई वाली आंटी जी आई है ना, उन पे तो हमें पहले से ही शक था। आज तो उनका टेस्ट भी करवाया जा रहा है। और वो ये नई लड़की, क्या नाम है उसका, गौरी को भी लेकर आ गई है। शक हो रहा है हमें तो। हिम्मत कैसे हुई? हाँ, तुम्हें तो हम
अरे चप्पल नीचे रख के क्या कर रही, लग जाएगी, अरे लग जाएगी।
सुधरोगे नहीं। तो मना किया था ना,
चप्पल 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 नहीं मारिएगा, चप्पल नहीं।
पहले भी समझाया था ना। याद रखो, जहां से उठा कर लाए हैं ना वहीं जाके फेंक आएंगे फिर से, अगर फिर से ये हरकत की तो।
ठीक ठीक ठीक।
सही है, इसे वहीं जाकर फेंक कर आओ जहां से उठाकर लेकर आई हो इस लंगूर को। और अगर मदद चाहिए ना तो हमें बता देना, हम मदद कर देंगे। <laughs> वैसे भी कीर्ति, तुम भी तो इसे झेल ही रही हो ना, और तुम्हारे चक्कर में हमें भी झेलना पड़ रहा है, कोई फायदा क्या?
हम झेले या ना झेले, ये पति पत्नी के बीच की बात है, उसमें आप काहे कूद रही हैं बुआ जी?
हम नहीं कूद रहे, हम तो अपने काम से बाहर जा रहे थे, लेकिन यहाँ ना चिल्लम चिल्ली की आवाज आने लगी तो हम रुक गए। हमें क्या पता था कि इस गो लाल की चप्पल पिटाई हो रही है। लेकिन कुछ भी कहो, वेरी मच मजा आ गया।
<laughs> बुआ जी, पर आपको कैसे पता होगा कि पति पत्नी के बीच में ये प्यार से भी हो सकता है? पहले पति के साथ आप टिकी नहीं और दोबारा आपको पति मिला ही नहीं।
अरे ना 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 बीवी जी, ऐसा काहे बोल रही है आप इन्हें, हैं? अब देखिए, किस्मत की लॉटरी जैसे आपकी लगी है, हम जैसा बाका गबरू पाके सबकी थोड़ी ना लगती है। वैसे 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 हमारे एक चाचा है गांव में, उम्र होगी करीबन 60-65, और लेकिन दिखने में तो अभी भी एकदम कहर है, एकदम फिट हमारी तरह। आप कहें तो बात चलाएं आपकी उनसे, एकदम जोड़ी जबरा लगेगी। गुलाल
अपनी हद में रह, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। दोबारा कभी अपना घटिया मुंह मेरी बुआ जी के सामने खोला ना तो तेरी जबान ही बाहर निकाल दूंगा।
बस तुम्हारी कमी थी यहाँ आके हमारे पति जी को धमकी देने की। तुम ना हमारे पति जी को चैन से जीने दोगे कभी?
बुआ जी,
कीर्ति, जब इतना ही ख्याल है तुझे अपने पति जी का, तो इस घर में लाने से पहले कम से कम ये तो उन्हें बता देती ना कि ये त्रिपाठी निवास है, यहाँ के कुछ नियम हैं, कुछ कायदे हैं और उनका इन्हें ध्यान रखना चाहिए।
आप यहाँ हमें अपनी जली कटी सुनाने आए थे या तुम दोनों को कोई और भी काम था?
कीर्ति, आज वरुण जी को गए पूरे 40 दिन हो चुके हैं। उनके पसंद का सब कुछ बनाया है खाने पे, सोचा तुझे भी बुला लूं।
ठीक है, आप लोग जाइए, हम आ जाएंगे।
आज कोई बदतमीजी नहीं, वरना इस घर में ये तेरी आखिरी बदतमीजी होगी। चलो।
देवयानी आंटी की लैब रिपोर्ट्स अब तक तो आ जानी चाहिए थी। 2 घंटे तो हो गए हैं, शायद वही होंगे।
मिस देवयानी की लैब रिपोर्ट्स हैं।
जी शुक्रिया।
इस रिपोर्ट में तो लिखा है कि अभय की माँ को कैंसर जैसी बीमारी है ही नहीं।
अपने बेटे से मिलना चाहती हूँ, ज्यादा समय नहीं है मेरे पास।
समय नहीं है मतलब
कैंसर है, डॉक्टर ने जवाब दे दिया। आखिरी बार अपने बेटे को गले लगाना चाहती हूँ।
इसका मतलब अब तक उन्होंने हम सबके सामने इस बीमारी का नाटक किया।
जिस औरत का अगला पिछला तुम कुछ जानती नहीं हो, उसे तुम सीधा घर में ले आई और हमारे सर पे बिठा दिया। हम कह रहे हैं ये औरत ठीक नहीं है।
मगर बुआ जी, ये ठीक क्यों नहीं है?
ये तुम्हें ना इसे यहाँ लाने से पहले पूछना चाहिए था, क्योंकि अब तो कोई फायदा नहीं है, बहुत देर हो चुकी है।
कहीं सचमुच उन्हें मैंने घर लाके कोई बहुत बड़ी गलती तो नहीं कर दी? हे भगवान, अभय को क्या बताऊंगी कि उनकी माँ ने अपनी बीमारी का नाटक किया, हम सबसे झूठ बोला। मैं जानती हूँ अभय को जब इस सच का पता चलेगा तो उन्हें बहुत तकलीफ होगी, मगर फिर भी मुझे उनको सच सच बताना ही होगा। मैं उनसे ये बात नहीं छुपा सकती। गौरी, तुम ठीक तो हो ना?
जी, मदद के लिए शुक्रिया। वो हमने बस अभी माँ जी की साड़ी धोई, कहाँ सुखा सकते हैं?
इसे छत पे सूखने के लिए डाल दो।
जी।
अरे वो रिपोर्ट्स कहाँ गिर गए?
अच्छा, तो आपने रिपोर्ट्स भिजवा दिए हैं? शायद मेरी पत्नी ने ली होगी। शुक्रिया डॉक्टर।
श्रद्धा, ये माँ की रिपोर्ट्स हैं, क्या लिखा है इनमें? सब ठीक है ना? क्या हुआ श्रद्धा, बोलो ना कुछ, क्या हुआ है? अरे बोलो।
अभय, उन्हें कैंसर नहीं है।
क्या? अरे ये तो अच्छी बात है ना। तुमने श्रद्धा डरा दिया था मुझे तुमने। माँ ठीक है। एक मिनट, इसका मतलब उन्हें कोई बीमारी थी ही नहीं।
हाँ अभय, इतने समय तक उन्होंने हमसे झूठ कहा। शायद मम्मी जी और बुआ जी का शक सही हो। शायद वो इस घर में अपनी जगह दोबारा बनाने के लिए और आपके साथ रहने के लिए हमसे झूठ बोल रही हो।
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरी माँ के बारे में ऐसा सोचने की?
अभय, इन रिपोर्ट्स में वही लिखा है।
क्या लिखा है, पढ़ी तुमने?
इसमें साफ साफ लिखा है कि उन्हें बोन कैंसर है। अभी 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 थोड़ी देर पहले ही मैंने ये रिपोर्ट्स पढ़ी है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं लिखा था। मैंने खुद पढ़ी है ये।
तो तुम्हारे कहने का मतलब है तुम दरवाजे से अंदर आई और रिपोर्ट्स में जो लिखा था वो बदल गया। मैं तो हैरान हूँ, तुम मेरी माँ के बारे में इतना भद्दा सोच भी कैसे सकती हो? कोई भी इंसान इतनी बड़ी बीमारी में झूठ बोलेगा? तुमने नहीं देखी उनकी हालत, कितनी बार उनको चक्कर आ जाता है, और तुम कह रही हो वो ये सब करके हमें धोखा दे रही है।
नहीं अभी मेरी बात एक बार सुन लीजिए।
तो क्या सुनूं मैं कि मेरी बीवी मेरी माँ पे शक कर रही है? शर्म नहीं आ रही तुम्हें? कम से कम तुमसे ये उम्मीद नहीं थी मुझे श्रद्धा, तुमसे ये उम्मीद नहीं।
अभी मैं
हाँ
बेटा, इसमें श्रद्धा बहू की कोई गलती नहीं है। मेरा इस घर में आना ना कभी किसी को अच्छा लगा और ना ही कभी किसी को अच्छा लगेगा। शायद अपने बेटे से दूर रहना ही मेरी सजा है, इसीलिए तो ये बीमारी मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रही है। अच्छा है जल्द से जल्द मौत आए और ये सब खत्म हो, मर जाऊं मैं।
नहीं माँ, आप ऐसा कुछ नहीं सोचेंगी। तुम्हें नहीं लगता तुम्हें माँ से माफी मांगनी चाहिए? माफी मांगो श्रद्धा।
मुझे माफ कर दीजिएगा माँ, मैं आपको दुख नहीं पहुंचाना चाहती थी। शायद मुझसे कोई गलतफहमी हो गई है।
नहीं बेटा, कैसी बातें कर रही है बेटा, सास बहू में तो ये सब चलता रहता है। और तुम मेरी बहू थोड़े ना, मेरी बेटी जैसी हो। कोई बात नहीं।
देखा माँ कितना मानती है तुम्हें।
मैं एक बार मम्मी जी को देख के आती हूँ, कल से उन्होंने अपनी दवाई नहीं ली है।
और रही बात रिपोर्ट्स के लिए, तो हम बड़े से बड़े डॉक्टर को दिखाएंगे, कुछ नहीं होगा आपको, आप ठीक हो जाएंगे।
आखिर हो कैसे सकती है मुझसे इतनी बड़ी गलती? मैंने वो रिपोर्ट्स खुद चेक किए थे, उसमें साफ साफ लिखा था कि पेशेंट को कैंसर नहीं है। फिर जब अभय ने वो रिपोर्ट्स पढ़ी तो सब कुछ बदल कैसे गया?
फिर कैसे?
श्रद्धा, <laughs> साली जी देखिए, हम आपके लिए क्या लाए हैं, बहुत ही निराला खट्टा मीठा चटपटा समोसा कचौड़ी।
मैं पहले से ही बहुत परेशान हूँ कुणाल, मुझे और तंग मत करो।
ये तो तीखा निकला। 10 साल हुई गवा पर कछु ना बदला, ना ही कोयलिया सी मीठी आवाज और ना ही तीखी नजरिया।
मेरे पास तुम्हारी इन फालतू बकवास को सुनने का वक्त नहीं।
अरे रे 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 रे, समोसा भी ठंडा जा रहा है। अपने <laughs> जलवेदार जीजा जी की इतना तो कर ही सकते हो ना। खा के देखिए, खा के देखिए।
छोड़ो मेरा हाथ, मुझे नहीं खाना।
अरे खाई के तो देखो, पूरा मिजाज बदल जाएगा।
मैंने कहा ना मुझे नहीं।
खा के तो देख।
आप कमरे में जाके आराम कीजिए,
नहीं बेटा, तुम्हें हमारी कसम, तुम सब यहीं रुक जाओ। ये है हमारे घर की लक्ष्मण रेखा और इस लक्ष्मण रेखा को पार करने की इजाजत हम नहीं देते हैं इस औरत को।
हम भी माँ के साथ जा रहे हैं। या तो तुम मेरे साथ जाओगी या मेरा मरा मुंह देखोगी।
किस्मत से टकराती, उलझी लकीरों को सुलझाती श्रद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाइए shemaroo उमंग।